हर एक सर्कल का क्या होता है सेंटर सेंटर से जो भी राइन जाएगी सर्कल तक उसको हम क्या बोलते हैं यह क्या बन जाएगी मारी रेडियस अब जब रेडियस को यहां तक ले जाएगे कोई भी राइन जो सर्कल के सेंटर से पास करेगी और सर्कल को दो प्वैंट्स पर कच पर एक सो क्या बोलेंगे रेडियस अब तीसी चीज़ हम ने क्या पढ़ी थी का रेडियस कॉड़् क्या थी यह भी सर्कल को दो वाइट्स पे टच कर रही थी लेकिन कंडिशन किया थी कि यह सर्कल के सेंटर से पास नहीं होगी और सेंटर से पास नहीं होगी उसको हम क्या बनेंगे अब यह भी आ रहा है यह भी आ रहा है डाइमेटर किसके बराभर हो जाएगा और प्लस कितना बन जाएगा तो यह भी प्लेगा यहां अब जो आगे बाद यह क्या अगया हमारे पास किसे साथ यह आगया हमारे पास सैटर यह हमारी रेडियस और यहां पे आती कित क्या बन जाएगा हमारे पास क्या यह एंगल अब इसमें कौन कुन सी चीज़े हैं एक ये वाली और एक कुन सी है ये वाली इसका एंगल क्या होगा ये वाला अब इसको हम क्या बोलेंगे माइनर सैक्टर ठीक है इसको हम क्या बोलेंगे मेजर अरहे है लेकलोगे सारी दे सारी बेसिक चीज़ नहीं ऑप क्या बोलें मैनर स्टर इसको क्या बोला मेजर शेंटर अग कि यह जो माइनर सैंक है कि मैं मैंक म्हां यहां पर कॉर्ट कर देंगे कि यह से दिया जांग हमारा हें एदल अब किसमें को उन्से अरिया साल है दो एंख आ गया यह वरला और दूसरा आ गया यह वस्य आगे यह वर अगया है tip पूरा कब पूरा ओ ए सी बी ओ ए सी बी क्या है हमारे पास माइनर सेक्टर तो ए सी बी यहाँ पर हमने क्या करती है सिस्पेक लाइन ड्रा करती है और ए से जो अधिया ऑ हमने क्या करती है लाइन ड्रा अभ यहाँ पर क्या है इसकी दो चीज़े बन गए उमारे पास ए क्या बननी पास ट्रायंगल ओ ए B बन गई यह O A B दूसरी चीज़ क्या बन गई हमारे पास A C B ठीक है प्लस A C B अब यह जो A C B है इसको हम क्या बोलेंगे A C B को हम क्या बोलेंगे Minor Segment क्या बोला हमने इसको Minor Minor Segment Confusion यह जो पूरा O A C B है यह क्या है Minor Center और A C B यह क्या है Minor Segment Clear यहाँ बोलेंगे अब एफोजी यह यहाँ क्या है Center A C B और यहाँ अगर हम कोई यह करते हैं B अब अब अगर A C और B क्या था हमारे पास Minor Segment यह चीज क्या थी हमारे पास Minor Segment की ना Minor Segment अब अब यह जो पीशे वाली चीज बच जाएगे इसको हम क्या बोल रहेंगे Major Major का मतलब क्या होता है Major का मतलब क्या होता है B अब यहां पर यह वाली चीज क्या थी हमारे पास Minor Segment अब इसको अगर आपने काड़ दिया तो यह वाली चीज क्या बच गई हमारे पास Major Major Segment Major Segment ठीक है Clear है यहांदर Clear है यहांदर Major Segment क्सको बोला आपने A A B A B B इससे देख्रूफ Radius Diameter Cord Diameter के रहना है 2R यह आगया जब आपने एंगल मना दिया है तो यह क्या बन गया मारे पास Minor Segment Minor Segment यह बन गया Major Sector ऐसे यह वाली चीज़ बन गई हमारे पास जब आपने इसमें एक Cord ड्राव कर दे तो यह नीचे वाली चीज़ बन गई Minor Segment और यह वाली चीज़ क्या बन गई हमारे पास Major Segment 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 Question में किसी में आपको Sector कुछेंगे किसी में आपको Segment Segment कुछेंगे ठीक है बना ली डियाग्राम चीज़ की अब पूरे इसमें जैसे यह पूरा सर्कल है इसमें कितना एंगल बनेगा 360 यह यह पूरा एंगल कितना है यह पूरा एंगल कितना बन गया हमारे पास 360 डिए अब ऐसे यह पूरा एंगल कितना बन जाएगा सिर्फ यह वाला वान एंगल जब इसको हमने फर्दर इसमें कर दिया यह कितना बन जाएगे 90 डिग्री ठीक है 80 डिखो एंगल स्वाल 90 डिखो 90 डिखो